गुर्बानी दी ताकत मा पुत दी कहानी करो बड़ी शेती शेती त्यार हो मैं अपने स्कूटर नूँ कीक मरी ते अपनी मानू अवाज दिती मा आजा हुन जल्दी मैं तेनू बासच वीच चड़ा के कचेरी वी जानाए अपने साथिय नाल मंग पत्तर देन ता माने अग्य हो आज दिन्दे होये किया आगी पुत बस आ सूट नाल दी चुन्नी नहीं लाब रही मैं ए सूट नाल लेके जाना सी नाले दुख पंजनी साहब दा पाट वी करना सी ले लाब गई चुन्नी ता पाट चल बास वीच बहके ही करला मांगी तेन्नू देरी हो रही है चल कट स्कूटर बार मैं जोत ते नूर नू मिल आवा फिर हफ्ते बाद आउना मैं जवाका ने कहना दादी मिल के वी नहीं गई नाले अपने नूर वाली ठंडे पाणी दी बोतल ले जावा जे रस्ते विच प्यास लगी ता पाणी पी लवांगी एन्नू वी स्कूल लो अजे चुट्यां ही ने इंज कहन दी होई मा जवाका ते कर वली नू मिल सिर्थ ते हात रक प्यार दिन दी होई स्कूटर ते आण बैठी मैं स्कूटर तोर अडे वाल नू चाल पया मैंनू रस्ते विच जद जान दी मा कर दे सारे काम समझाओं दी ते टाइम नाल करे जान बार केंदी होई अड्डे पोँच गई मैं मानू बास वीच चड़ाऊं दे वक्त पैरी हत लाऊं देया मानू उस दा कपड़यां वडा बैग ते ठंडे पाणी दी बोतल फड़ाऊं देया बास वीच बिठा दिता ते उस बास दा नंबर लिख के करे फोन ते वटसेप कर दिता क कि मानू बास विचड़ा दिता है ते तुसी पैन नू फोन लाके दास दियो कि ओ मानू अग्गों आके एन्ने टाइम तक लेजान एन्ने टाइम ते अड्डे तो बास तुर पवेगी ते एन्ने टाइम नू उत्थे पहुंच जावेगी क्योंकि मैं कचैरी जान तो लेट हो रहा सी इसलिए आप पैन नू फोन नहीं लाया कि गल्ला गल्ला विच मैं लेट ना हो जावाँ फिर आप किक मार अपने साथिया कोल के चैरी जान ले जा पहुंचिया तकरीबन पोने कू कंटे बाद एक उड़दी उड़दी ख़बर मेरे कनना तक आ पहुंची कि लु मैंनू कुछ अजीब जहे ख्याल आउने लगे मैं अंद्रों अंद्रे डार रहा सी पता नहीं क्यों मैंनू इंजी ही क्यों लाग रहा सी की इह उई बासना होवे जिस विच मैं मानू जगराउनू चड़ा के आया सी मैं वाहिगुरु वाहिगुरु दा नाम जापदा स्क स्कूटर चक कारनू तुर्पया हजे कारवली गली विच ही मुडया सी की बुए अग्गे लोका दा इखट होया देख मेरे पैरा हिठों जमीन निकल गई मैं बुए कोल जा जल्दी जल्दी स्कूटर नू स्टैन ते खड़ा कर अग्गे नू वद्या मेरी कारवली कोल सब आंड गौंड वाले खड़े होंसला रखण बारे कह रहे सी मैं चीक दी होई अवाज नाल पुच्छा की होयाए मेंनू दसो की होयाए कोई दस क्यूं नहीं रहा पाई मेंनू पता तां लगे की गल होई या एन्ना एक अट क्यूं किता है तां एक गौंड वीच रेंदी मा पता ने किया पुत तू वी होंसला रख काल सुनी कबराईना वाहे गुरू सब ठीक करूगा मैं फिर किया पर मेंनू कोई दस्वी की होया की है ता माता ने मोड़े ते हात रख देया किया पुत जिस बस विच तेरी मा गई सी उस बस दा एक्सिडेंट हो गया है उस दा पता नहीं कि ओ किस तरह है बस इपता चलिया कि ओ बस किसे ट्राले नाल सिद्धी वजजी है ते बहुत लोग मरे ने एनना सुन दे ही मैं पैरा पार डिगदा होया उच्ची उच्ची रोन लगा मेरा डर मेरे अग्गे आगे खड़ा होया जो मैं कुछ मिंट पहला सोच रहा सी मैंनू मा दे तुरन लग्या उच्ची उच्ची रोन लग पैसन मैंनू चुप करवा होसला दिन्दे होये लोका ने मैंनू उस था ते पोंचन ले किया जिस जगा एक्सिडेंट होया सी मैं अपने आपनू संबालदा होया मुड स्कूटर न चुक पिछे नू फिर मुड उ रस्ते विच काफी माडे ख्याल मेरिया अख्खां दे मूरे आ मेंनू अंदरो पूरी तरा तोड रहे सी मैं पुछदा पचांदा उस जगा ते पोंच गया की देगदा हा की बास दा एक हिस्सा ही बचया होया ते तिन हिस्से बास दे पूरी तरा खतम हो चुके सन मैं होर भी डार गया बास दी हालत देख के लोका दिया चपला जुतियां ते होर समान भी सड़क उते खिलरया हो प्या सी खून आल बास दे शीशे रंगे होय सन सड़क ते भी खून काफी दूर तक डुल्या होया सी मेरी निगा दूर दूर तक अपनी मान नू लब रही सी पर अड़ हस्पताल लिजाया जा चुका सी उस जगा सिर्फ आउंदे जाउंदे लोका दे मेरे वर्गे लोका दा जिना दे परिवार दे मेंबर इस बास वीच सन उही नजर आ रहे सन मैं होली होली अग्ये नू वद्या लोका दे खिलरे समान नू देख दे होय मेंनू अपनी मा दे हात विच दिती ठंडे पाणी दी बोतल नजर आई मैं पाज के उसनू चुक्या पर बैग नजर ना आया मैं उस बोतल नू हिक नाला के फिरर तो रोन लगा मेरे हंजूते मेरे हों के मेरी अवाज दा साथ नहीं दे रहे सन मैं लोका नू पुछिया की किस हस्पताल लेके गए हन इस बस दी सवारियनू किस जगा लेके गए ने मैं सहमी जी अवाज नाल पुछिया ता उत्थे घड़े लोका ने मिन्नू हस्पताल नाम दस्दे होये किया कि कुझ ही बचे ने इस बस विच सफर करन वाले इस पैन नू वी नाल ले जाओ इस पैन दी बेटी वी इस बस विच लुदे आने जा रही सी मैं उस रोंदी होई ओरत नू पिछे बिठा उस हस्पताल पोंच गया जित्थे हस्पताल दे बाहर लोका दा पारी कट सी ते लोका वालों रोस वज्ज शोर श्रब वी किता जा रहा सी मैं तक दत काउंदा अंदर नू जाओन जिस जिस बैटते जखमी स्वारियां पैया सन मैं उ सारे देखाया पर मा नजर ना आई मेरे नाल जो ओरत आई सी उसनू भी उस दी बेटी नजर नहीं आ रही सी फिर मैं उत्थों किसे डक्टर नू पुछे आता उना ने दस्या की जेडियां स्वारियां दी मोत हो गई है उना नू पोस्ट मार्टम लई पोस्ट मार्टम रूम विच पेज दिता है तुसी उस जगाते जाके देख लवो इबोल मेरे दिल नू चीर दे हुए मेरी रूम नू वी विन रहे सन मैं पिजियां खाते कंबदी वाजनाल पोस्ट मार्टम रूम दा पता पुछया मेरे अगर ओ ओरत वी रोंदी होंके लेंदी तुर्पई मैं पोस्ट मार्टम रूम अंदर गया ते कंबदे होए हथा नाल इक इक चादर चुक मूँ देख रहा सी ते मूँ विच मूल मंतर दा जाप वी कार रहा सी मेरे पिछे ओ ओरत वी सब लाश्या दे मूँ देख रहा सी चीका ने हस्पताल विच दर्दनाक महोल बना दिता सी क्योंकि उस दी बेटी दी लाश उसनों नजर आ गई सी हुन मेरी वारी सी सिर्फ चार पांज लाश्या लाश्या ही बाकी देखन वालियां रहे गईयां सन मैं वाहे गुरू वाहे गुरू दे मूल मंतर जापता अग लाश्या नू वेगदा लाश्ट चादर चुक देखन लगगा मन बहुत डर्या होया सी मन वाहे गुरू वाहे गुरू केंदे होये ओ चादर वी चुकरिती की देख्या की उस थावी मा नजर नहीं आई ना ओ जखमिया विच हस्पताल विच दाखल सी ते ना हू पोस्ट म बाटम रूश्या विच मैं जल्दी जल्दी बाहर निकल्या ते बाहर खड़े लोकानू पुछल लगीा की होर स्वारियां किथि ने जो इस बास विच शन उत्थे खड़े लोकाने लोका ते कुझ डाक्टरां वल्लो दस्या गया की गुल 45 वारियां शन बास विच जिस विच सोला उर्ता थे बच्चे थे आठ्थ मर्द ने बाकी एककी अंदर हस्पिताल इलाज ले दाखलान। मैं किया पर ना एककी जखमिया थे ना चोवी मौता विच मेरी माँ है। ओ वी इसे बस विच सी। ओ में नू नहीं मिली। अगों लोग कहन लगे एक वर होर देख आओ शायद तो नू कबराया होया नू पता ना चल्लिया होए। उद्रों जदों मैं कर फोन लाके दसन लगा की मादा कुछ पता नहीं लाग सकया की देख्या की फोन ते पहन दिया कई मिस काला आया होया सन। मैं डर्दे डर्दे ने पहन नू फोन लाया ते मनो मनी सोचन लगा की पहन नू किस तरह दसन गा की मादा एक्सिडेंट हो गया है ते मिल नहीं रही। एननू पहन ने फोन चुक या ता कहन लगी की होया वीर मैं उस दे अगले बोल बोलन तो पहला ही कह दिता कुछ नहीं होया पहने फिर पहन कहन लगी फोन क्यू नहीं चुक दा ना करे पाप भी नू फोन लग रहा है उस दा भी स्विच आफ आ रहा की गल सब खेरता है हो गए हो हजदी हजदी कहन लगी मैं कहा पहने मा एक दिन लगी ही नहीं गई आजे अगए बोलन ही लगा सी की अगो पहन कहन दी हाँ हाँ पता वीरे पूरा हफता रहन आई है पर असी एक हफता नहीं दो हफते रखांगे मानू किन्ने चिरां बाद आई आ इस वार पर ओ विचारी फिकर करी जान दिया कि नूर दी थंडे पाणी दी बोतल जो ओ ले के आई सी ओ दूसरी बास विच रह गई जिस विच ओ पहला बैठी सी ओन जदो ओ कर गई ता बोतल बारे पता लगण ते नूर ने रो रो बुरा हाल कर लेना है मैं हरान हुन दे हो ते अक्खा विच खुशी दी चमक नू मैसुस कर दे उच्ची दिनी पुछया मा पोंच गई तेरे कोल तापे ने अग्गो कोस दे होए किया आ गई प्रावा पर तूसी दसना नहीं सी की मा इतो तुर पई है ते इनने टाइम तक पोंच जाओगी ते मैं मैं बहुत खुश हो या इंज लगया जी में मेरा वाहे गुरू मैंनू अपनी बुकल विच लै सिर्थे हात रख मैंनू काली हने री परी जिंदिकी तो बचा के लांग गया होए मैं मा दी अवाज सुन एनना खुश हो या कि मैंनू कुझ वी नहीं दिस रहा सी सिरफ माही दिस रही सी मादी अवाज ही सुन रही सी ते मानू पुच्छ तो पता चलिया कि ओ बस विच्चों इसलही उतर गई क्योंकि उस बस विच गीत बहुत उच्ची उच्ची अवाज विच लगय होए सन ते मैं दुख पजनी साहिब दा पाठ कर रही सी ताम मैं अड़े तो ब बाहर निकल दी निकल दे ही चोंक कोल उतर के दूसरी बस विच चड़ गई सी मैं फोन कट्या थे स्कूटर थे किक मार के करे आप उंचिया करे अजे भी बहुत लोग बैठे सन ओ मैंनू देख दे होए खड़े हो गए ते पुच्छन लगई की पुत तेरी माँ ठीक है ना मैं चेरे नू मुसकराहट लिचे लिच लियाँ दे किया हां मा ठीक है उता पैन कोल पौंच गई सी ते फिर मैं अपनी करदी नू किया की मैं जो मیसेग een चिक ता सी के पैन नू दस दिन मा तुर पही है पैन नू फौन ला के क्यों नहीं दसिया ता कर दीन दसिया की मैं तो डे मैसी नूँ देख बस दा नमबर लिख के पैनू फोन लाउन लगी ही सी की अचानक जोत दे पज्जे आउंदे मेरे विच वज्जन नाल फोन जोर नाल हेटा डिग पया ते उस तो बाद ओ चल्या ही नहीं मैं डर्दी ने तर नूँ दस्या भी नहीं की जोत नूँ चिड़कोंगे मैं हस्दे होए ने किया एहो जहे सो फोन होर वार देमा अपनी मात तो आज पता चल्या की गुरुबानी विच किन्नी ताकत है गुरुबानी वाकई बंदे नूँ मोट दे मूँ विच्चो मोडले पता नूँ वाजी